तो अभी हमारा जो whatsapp dp है वो हम जिस लोगों को चाहेंगे वही लोग देख सकते हैं। हेलो एवरीवन, आज मैं आपको एक ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जिससे कि आप जो है आपका जो whatsapp dp होता है ना वो आप जिसे चाहो वही देख सकते हैं और बाकी जो लोग हैं वो आपके whatsapp dp को नहीं देख सकते। तो अगर आपको भी ऐसी सेटिंग करनी है तो चलिए आज के इस कमाल की Video को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपके फ़ोन का जो whatsapp का ऐप होता है उसे ओपन कर देना है। तो अभी हम यहाँ पर जो है अपना whatsapp ओपन कर देते हैं। whatsapp को ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको ऊपर की तरफ जो थ्री डॉट दिखाई दे रहा है ना, आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे आप थ्री डॉट्स पे क्लिक करोगे तो अभी आपको सेटिंग्स वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो हमें दिखाई दे रहा है। अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको सिंपली एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नेम होगा यहाँ पर, अ, प्राइवेसी। तो ये आप देख सकते हो जो प्राइवेसी का ऑप्शन है ना, आपको इस प्राइवेसी के ऑप्शन को ढूंढ लेना है और इसे ओपन कर देना है। जैसे ही आप प्राइवेसी को ओपन करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि लास्ट सीन कौन देख सकता है, profilephoto, अबाउट और वो सब कुछ ऑप्शन। तो हमें क्या करना है, हमें profilephoto पे देखना है। तो ये आप देख सकते हो सेकंड वाला ऑप्शन हमें दिखाई देगा profilephoto का। तो आपको ये profilephoto वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब देखो यहाँ पर भी आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, everyone, my contacts, my contact except और नोबडी। तो अब देखो आपको ऐसी सेटिंग करनी है जिससे कि आपका जो profilephoto है ना वो आप जिसे चाहो वही देखोगे, वही देखेंगे। तो आप, अ, जो है उन्हें सिलेक्ट कर देना। तो वो आप कैसे करोगे, तो देखो सबसे पहला ऑप्शन, ऑप्शन तो है कि सब देख सकते हैं। दूसरा वाला ऑप्शन जो है उसमें आपके जो भी कॉन्टैक्ट्स है, आपके फ़ोन में जितने भी कॉन्टैक्ट सेव है वही लोग देखेंगे। और ये जो थर्ड फोर्थ लास्ट वाला है वो है नोबडी। लेकिन आपको क्या करना है, ये वाला जो ऑप्शन है ना माई कॉन्टैक्ट्स एक्सेप्ट, आपको इसे सिलेक्ट कर देना है। तो अब देखो इसमें क्या होगा कि इसमें जो है ना आप जिस जिस कॉन्टैक्ट को यहाँ पर सिलेक्ट करोगे वो वाले कॉन्टैक्ट आपका जो, अ, profilephoto है वो नहीं देख सकेंगे और बाकी जो भी आपके कॉन्टैक्ट्स है वही लोग profilephoto देखेंगे। तो अगर आपको आपका जो profilephoto है वो किसी से हाइड करना है तो बस आपको उसे सिलेक्ट करना है। सपोज अगर मुझे इससे हाइड करना है तो इसे सिलेक्ट कर देता हूँ, इससे भी हाइड कर देता हूँ, इससे भी हाइड कर देता हूँ। तब आपने जितनों को भी सिलेक्ट किया है उन लोगों को आपका whatsapp का dp जो है वो नहीं दिखाई देगा। और अब आपको ये जो सेटिंग है इसे सेव करना है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके। तो अभी हमारा जो whatsapp dp है वो हम जिसे चाहेंगे वही देख सकते हैं। अगर आपको ये Video इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो Video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Video देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.